कभी सोती वी लड़की एक बुड़ी दादी मा बन जाती है तो कभी एक कुत्ते की तस्वीर में एक रहस से छुपा होता है आज की वीडियो आप जिंदगी भर कभी नहीं बोल पाओगे इस वीडियो को लाश तक जरूर देखना और लाश में आप कहोगे अरे ये क्या था भ पांच सेकंड में तुरंत योर टाइम स्टार्ट्स नाओ ये बड़ा है राइट रॉंग असल में दोनों सर्कल्स का साइज सेम है पर इसके आजू-बाजो के जो फिगर्स बने हुए है उसके चलते आपका दिमाग इसके सही साइज को भाप नहीं पाता लेफ्ट वाले इ यह कैसा इमेज है इस लड़की का इमेज आज तक आपने नहीं देखा पर क्या हो अगर मैं बोलूं कि इस लड़की की ऐसी इमेज देखने के बाद आपका दिमाग इसको कलर देगा इक्जैक्टली बिलीब नहीं हो रहा है तो यह करो आप इस इमेज को 25 सेकंड तक देखो इसके नाक पर एक डॉट है यहाँ पर इसे देखना है आपको और इसके बाद जब मैं कहूंगा तब इसके साइड में मौजूद वाइट स्पेस में किसी एक जगा पर देखना बिना पलक जपकाए मतलब जब लड़की के नाक पर देख रहे हो तब थोड़ी मोड़ी पलक जपका सकते हो क्योंकि 25 सेकंड तक बिना पलक जपकाए बहुत मुश्किल होगा लेगिन 25 सेकंड बाद जब वाइट स्पेस को देखोगे तब पलक मत जपकाना और इस वाइट स्पेस में कहीं पर भी एक जगा पर देखना तब आपको इसी एरिया में उसका एक कलरड़ इ 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 चलो अब जट से उस साइड वाले वाइट जगा को देखो वाइट एरिया में कहीं भी किसी भी एक जगा पर नजरे गड़ाया रखो और पलक मत जपकाना 12345 लड़की दिखी न और वो भी कलरड़ राइट दिमाग ब्लैक और वाइट को भी कलर में बदल सकता है वाव बुड़ी औरत कंबल ओड़े हुए या जवान लड़की इस पेंटिंग में आपको क्या दिख रहा है देखो बुड़ी औरत का नाक यहां है यहां पर आख है यहां उसका ओट है यहां उसका जौ है और यह बैठी हुए एक कंबल ओड़के राइट अब इस इमेज को ध्यान से देखो और दिमाग लगाओ 10 सेकंड तक आपको एक जवान लड़की दिखेगी दिखी? ने दिखी? चलो मैं दिखाता हूँ लड़की का कान यहां है और उसका चेहरा उस तरफ मुड़ा हुआ है बुड़ी औरत का आख लड़की का कान है और लड़की का नाक यहां है यह चोटा सा और यहां इसका गाल है और यहां बाल है और यह उस तरफ मुड़कर सो कोई हुई है एक ही इमेज में बोड़ी और और एक सोती हुई जवान लड़की गजब है ना अगर नहीं समझ आया तो वीडियो को पीछे करके आप इसे ध्यान से देख सकते हो आपको दोनों दिख जाएगा बोड़ी और जवान लड़की रोटेशनल इल्यूजन इस इमेज को देखो एक्चली इसके बीच के काले वाले डॉट को देखो आपको कुछ दिख रहा है नहीं दिख रहा है ओके अब एक काम करो बीच वाले डॉट को देखते हुए ही अपने मोबाइल को आगे पीछे करो आगे पीछे आगे पीछे करो हाँ अब आ रहा है ना मजा ऐसा रहता है कि मशीन के अंदर के पार्ट्स घूम रहा है ना सबसे मस्त इल्यूजन इस इमेज को देखो अजीब सा कलर है इस इमेज का है ना ओके अब इसके बीच में जो काला डॉट है यहां पर उसे देखते रहो ठीक है देखो और हां नजर मत अटाना जब तक मैं नहीं कहू अभी पर काले वाले को देखते रहों के आपको हरेहे लोल जरा वापस आके देखो देंखकर इस इमेज को देखो और जट से बताो यह line और यह line दौनेंसे कौन जाधा बढ़ा है एक दो तीन चार पांच यह वाला बढ़ा है उपर नहीं न यह वाला बढ़ा है न यह वाला पड़ा है दोनुं एक्च्छाली सेम लंध का है विश्वास नहीं होता तो इसके लब अपकर देख लो ये जास्ट एक illusion है आँखों का धोका अक्सर हमारा दिमाग चीजों को अच्छे से समझ नहीं पाता और आपको wrong output दे देता है गायब होने वाला illusion इस फोटो को देखो इस प्लस मार्क के चारु तरफ गुलाबी कलर के dots भरे हुए पर आप देखो जादू इस इमेच देखते रहना देखते रहना आपको सिर्फ एक ही ball दिख रहा होगा जो चारो तरफ घूम रहा है अब वापस नॉर्मल हो जाओ अब आपको पहले जैसे pink dots देखने को मिल रहे होगे जब आप उस पर focus करते हो तब सारे dots गायब हो जाते और सिर्फ एक ही dot घूमता है ये भी आपके दिमाग का एक illusion है और कुछ नहीं quite interesting isn't it Paris trick इस पिक को देखो इस image में ट्रेंगल है ओके इसके अंदर कुछ लिखा हुआ है simple सा कुछ लिखा हुआ है पढ़के बताओ कि क्या लिखा हुआ है और बताओ कि इस sentence में लफडा क्या है आपको मिलेंगे 6 seconds one two three four five six हम तो क्या लिखा हुआ है इसमें will is in the spring paris in the spring इसमें क्या है पैरिस इनस्प्रिंग ही तो लिखा हुआ है पैर इस इन दर स्प्रिंग है से क्या हो अगर मैं बोलूं कि आप गलत पड़ रहे हो इसमें लिखा हुआ है पैरिस इन द द स्प्रिंग ऑव माई काश दो बार द था क्या आपने से नोटिस किया नहीं किया होगा और किया भी होगा तो वो आप लोगों में से सिर्फ दो या तीन परसंट ही लोग होगे असल में दिमाग का इंफॉर्मेशन को नेगलेक्ट कर देता है फेडिंग इमेज इसी मेज के बीच में आप देखो जो जगह आपको लगता है किसी मेज का सेंटर है उसे देखो और बिना पलग जपकाए देखते रहो रहो देखते रहो 1 2 3 4 5 6 7 अभी भी देखते रहना फोकस बनाए रखना कलर्स गायब हो गया है ना पूरा वाइट हो चुका है वापस आजाओ कलर्स तो हैं फिर से आप चाहो तो आप बीच में फोकस करके देख सकते हो बीच में देखने से सारे कलर्स गायब इसलिए कहता हूं कि लाइफ में जो पॉजिटिव चीजे हैं उसी पर ध्यान दो नेगेटिव चीजे अपने आप ही गायब हो जाएगी बड़ा यह छोटा इस धुंदले इमेज में आपको क्या दिख रहा है दो मॉंस्टर दिख रहा है राइट चलो अब यह बताओ कि कौन सा मॉंस्टर ज्य आप्स्टिक पेवी चूटी स्पाइरल पहले बतादू सब्सक्राइब को चीज शेप को कहते हैं शाधं आपको पता होगा एक एसा 내용 को आफ्यर जो एक पॉइंट से श्रुओ ओता है और गोल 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 गूल गूमते हुए भाह cookie है तो आप इस पोटो ऑर बताओ कि क् येस और नो में उत्तर देना है ये स्पैरल है या नहीं वन टू थ्री फोर समय समाप्त अगर आपने येस को लॉक किया है तो आपका एंसर सही है नॉर्मल हम एवरिटिंग गुड कार्ष अभी जो बोला वो सही होता आपका उतर गलत है सही उतर है नो क्योंकि ये एक स्पैर स्पैरल का ग्रूप है और ये सरकल है ये सरकल का मिश्रन है मतलब इस इमेज के बैक्राउंड को हटा दें तो ये कुछ ऐसा होगा ये जो देख रहे हो सरकल के अंदर सरकल ये सिंपली यही है पर इस इमेज में आपको ये स्पाइरल के रूप में दिख रहा है ना गजब ह इस फोटो को आप देखो मैं आपको एक सवाल पूछता हूं अब जवाब दो सवाल ये है कि ये दोनों रेड़ लाइन किस शेप का है दो आपके पास तेढ़ा या सीधा पांच सेकंड मिलेंगे आपको और आपका समय शुरू होता है अब आप लोगों में से 99% लोग बोले होंगे टेढ़ा पर जैसे कि आज हम लोग अमेजिंग चीजों को देख रहे हैं ये दोनों लाइन्स असल में सीधा है और एक दूसरे के समानांतर है यानि पैरलल है आपके मुह से अब निकल रहा होगा अरे तेरी ये कैसे संभव यार य उसी के चलते आपको ये टेढ़ा दिख रहा है आपको विश्वास नहीं होता तो एक स्केल उठाओ और स्क्रीन पर उसके साथ मिला कर देखो आप शॉक्त हो जाओगे जॉलनर इल्यूजन इस फोटो में बहुत सारे डागोनल्स हैं एक यहां एक यहां एक यहां एक यहां और फाइव देखो दिखने में तो यह दिखता है टेढ़ा मेडा टेढ़ा मेडा पर अगर मैं उन छोटे-छोटे लाइन को हटा दूं तब यह देखो यह कैसा दिखता है आप सोच रहे होंगे वो कौन है यह ट्रिक्स और कहां से आते हैं आप इस पिक को ध्यान से देखो कुछ अजीब नहीं है पर आप मैं आपको दुनिया की सबसे अमेजिंग चीज का अनुभव कराऊंगा इस इमेज का यह सेंटर जो की यह काला वाला पार्ट है इसे देखते रहो 45 सेंड तक उसके बाद इस साइड वाले एरिया में देखना इसे पिछली बार देखे थे थ होगा वन तो त्री अब जल्दी से साइड वाले एरिया में कहीं पर भी किसी एक जगह पर अपनी नजरे गड़ाये रखो और बोलो क्या दिख रहा है आपको वोव कौन है वो यह है जादूवी ग्रिड इस इमिज को देखो और इन बीच वाले वाइट वाइट जगह पर इसे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जितने वाइट जगह हैं क्या इसमें ब्लैक डॉट्स भरे हुए हैं जवाब दो चार सेकंड्स में बाकी वाले में ब्लैक डॉट्स भोता है बस उसी में नहीं होता जिसमें आप देखते हो गजब की चीज़ें है ना असल में कहीं पर भी ब्लैक डॉट्स भरा वा नहीं है इस पिक्चर के ब्लैक कलर के चलते आपका दिमाग वाइट एरिया को ब्लैक कलर से भर देता है और इल्यूजन क्रियेट कर देता है घूमता पहिया ओ एम जी इन सारे पहियों को तो एक बार देखो यह तो घूम रहा है ना नहीं भाई यह असल में एक स्टिल इमेज है यह सिर्फ एक फोटो है एक एक जम अबर वाला ब्लैक लाइन है यह नीचे वाले किस वाले लाइन से मिलता है मतलब किस वाले के सांथ जुड़ा हुआ बैक्ग्राउंड में आपको साथ सेकंड मिलेंगे वान टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन सही जवाब है ब्लू वाला नर्मल काश मैं ऐसा कह पाता अस असल में किसी चीज को प्रेडिट करने में बहुत ज्यादा गलती करता है इस्पेशली डाइगोनल तिंग्स आपका दिमाग देखो कितनी गलती करता है जो है वह दिखता नहीं और जो नहीं है वही आपको दिखता है दुनिया भी कितनी अजीव है न अब बात करते हैं इस इमेज की डॉग इमेज इल्यूजन बात यह है कि एक डॉग का तस्वीर तो है पर इसके अंदर एक बहुत गहरा राज चुपा हुआ है इस तस्वीर में कोई और भी चुपा हुआ है एक इंसान चुपा हुआ है और वो इंसान डॉग का मालिक है आप बताओ मालिक कहां च देखो यहाँ पर छुपा हुआ है उसका मालिक यह देखो उसकी टोपी है यहाँ उसका नाक है यहाँ यह उसका दाढ़ी है यह पूरा चहरा है उसका गजब राइट आपको यह वीडियो कैसा लगा मीचे कमेंट जरूर करना इस वीडियो लाइक जरूर करना शेयर जरूर कर और अगर आपने अभी तक बेल आइकन अन नहीं किया है तो अन जरूर कर लेना और अगर पहले से यह सब कर लिया है तो एक बहुत बड़ा थैंक्स